नमस्कार साथियों, कल पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने सरकार को बड़ी लताड़ लगाई और कहा जल्दी ही शिक्षकों के छब्बीस हज़ार से ज़्यादा पदों को भरा जाए, क्योंकि पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट के आदेश पर विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव सुधीर राजपाल और महानिदेशक आसमी बराड़ शुक्रवार को हाई कोर्ट में व्यक्तिगत तौर पर पेश हुए और उन्होंने जब ये कहा, सरकार ने ये कहा हरियाणा में कितने पद खाली हैं टीचरों के, तो उन्होंने कहा हरियाणा में छब्बीस हज़ार अध्यापकों के पद खाली हैं और इस पर जल्दी ही भर्ती की जाएगी। लेकिन इस पर हाई कोर्ट ने कहा आचार संहिता में ज़्यादा समय नहीं रह गया है, ऐसे में आप भर्ती कैसे करेंगे। तो ऐसे जो सवाल जवाब है वो दिए गए। जब वकील उसमें प्रधान सचिव ने कहा, कोर्ट के पूछने पर प्रधान सचिव ने बताया शिक्षकों के छब्बीस हज़ार पद खाली है जिनको जल्दी से जल्दी भरा जाएगा। तो इस पर कोर्ट ने सवाल किया। हाई कोर्ट ने कहा चुनावी आचार संहिता लागू होने में ज़्यादा समय नहीं है, ऐसे में सरकार भर्ती कैसे कर पाएगी। इस पर प्रधान सचिव ने जवाब दिया भर्ती की प्रक्रिया जारी है, जिसके बारे में अगली सुनवाई पर विस्तार से जानकारी दे दी जाएगी। यानी जो वो बात कर रहे थे प्रधान सचिव, वो TGT की बात कर रहे, TGT चौहत्तर की, चौहत्तर सौ इकहत्तर की। इसके अलावा hpsc pgt की तरफ से जो चौवालीस सौ छिहत्तर वैकेंसी निकली हुई है, यानी ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार जो पोस्टें निकली हुई है एचएसएससी और hpsc TGT PGT की, इनके बारे में बात कर रहे थे कि जल्दी ही इन भर्तियों को पूरा कर दिया जाएगा। ऐसे में कोर्ट ने यह भी कहा था आचार संहिता कभी भी लग सकती है, ज़्यादा समय नहीं है और कोर्ट में ये भर्तियां लटकी पड़ी है, ऐसे में सरकार भर्ती कैसे कर पाएगी। तो प्रधान सचिव ने यही कहा था कि जल्दी ही अगली सुनवाई पर विस्तार से इसके बारे में जानकारी दे दी जाएगी। तो दोस्तों बड़ी अपडेट है, छब्बीस हज़ार से ज़्यादा जो पद है शिक्षकों के वो खाली पड़े हैं हरियाणा में, चाहे जेबीटी हो, TGT हो या पीजीटी हो। और इसके बारे में कल हाई कोर्ट में पेश हुए थे महानिदेशक और मुख्य सचिव सुधीर राजपाल, और उनको लताड़ लगाते हुए सरकार को हाई कोर्ट ने यह कहा जल्दी ही इन छब्बीस हज़ार पदों को भरा जाए, क्योंकि हरियाणा में अध्यापकों की जो कमी है वो काफ़ी ज़्यादा है। इस वजह से जो बच्चे हैं उनकी पढ़ाई काफ़ी बाधित हो रही है। ऐसे में सरकार ने ये कहा है कि हम जल्दी ही इन पदों को भरेंगे। देखने वाली बात होगी दोस्तों कब तक इन पदों को भरा जाएगा, कब तक जो कोर्ट में केस हुए हैं इनको डिसमिस करवाया जाएगा और अध्यापक जो है वो भर्ती होंगे। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।